अस्सलाम वालेकुम aspirants, Islamic history and culture के आउटलाइन को हम डिस्कस कर रहे हैं और आज हम डिस्कस करेंगे institutional development of the Muslim civilization, the early phase 622 to 660। So इसमें हम पॉइंट्स देखेंगे development of law and judiciary in early Islam, administration and state conduct, defence in early Islam, educational system, propagation of Islam, financial administration, heritage and culture. So 622 से 660 ईस्वी का जो दौर है, जो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा और खिलाफत राशिदा का ये ज़माना है, तो इसमें मुस्लिम तहज़ीब के अहम इदारों की तेज़ रफ्तार तरक्की देखने में आई और इन इदारों में कानून, इंतज़ामिया, तालीम और दिफा शामिल थे, जिन्होंने एक मजबूत और मुत्तहिद इस्लामी रियासत के क़याम की बुनियादें फ़राहम की। सो इस इब्तदाई दौर में जो बनने वाले कलीदी इदारे थे उनमें था development of law and judiciary in early Islam, sources of Islamic law. So इस्लामी कानून के ज़राए इसमें थे कि कुरान और सुन्नत, यानी इस्लामी कानून या शरीयत बुनियादी तौर पर दो ज़राए पर मबनी थी, कुरान जो कि अल्लाह का कलाम है और सुन्नत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमाल और अकवाल हैं। और ये ज़राए जो थे वो ज़ाती और अवामी मामलात में रहनुमाई फरमाते थे। तो इसमें हम देखेंगे कि role of prophet in the judiciary, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदलिया में क्या किरदार था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने दौर में जज और सालिस के तौर पर काम करते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनाज़ात को कुरान की रोशनी में हल किया और इस्लामी अदलिया की जो मिसालें थीं वो कायम की। Then establishment of जजेस, काजियों का क़याम अमल में आया। तो खिलाफत राशिदा के खुसूसन जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का दौर था, तो इसमें काजी यानी जज के मनसब के क़याम अमल में आया था और काजी जो थे, काजियों को मुख्तलिफ सूबों में मुकर्रर किया गया था ताकि वो इस्लामी असूलों के मुताबिक अदल इंसाफ को यकीनी बना सकें। Then evolution of Islamic legal thought. Early Islamic scholars began to develop methods of interpreting the Quran and Sunnah to address new legal issues. So these efforts marked the beginning of Islamic jurisprudence, which would later become a formal legal system in the Muslim world. इस्लामी फ़िक्ह की इर्तिक़ा कैसे हुआ? इब्तिदाई इस्लामी जो उलमा थे फ़िक्ह, उसने कुरान और सुन्नत की तशरीह के असूल यानी बनाए थे ताकि नए कानूनी मसाइल का हल तलाश किया जा सके। और ये जो काविशें थी, कोशिशें थी, ये इस्लामी फ़िक्ह और कानून के बाकायदा निज़ाम की बुनियादें बनी। Then administration and state conduct है, यानी जो कि इंतज़ामिया और रियासती अमूर थे, ये किस तरह से चलाए जाते थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इंतज़ामी निज़ाम जो था वो उनके दौर में इंतज़ामी निज़ाम जो था वो सादा था मगर मौसर था और मदीना इस्लामी रियासत का रूहानी और सियासी मरकज़ बना और मिसाक मदीना के ज़रिए मुसलमानों और बाकी कबाइल के दरमियान ताल्लुकात को मुनज़्ज़म किया गया। उसके बाद हम देखते हैं expansion of administration under Khalifa Umar. हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में इंतज़ामिया की तौसी किस तरह से हुई? तो Khalifa Umar introduced significant administrative reforms. He divided the growing empire into provinces, each governed by wali or governor. These governors were responsible for maintaining law and order and collecting taxes and ensuring justice. हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अहम इंतज़ामी इस्लाहात की अपने दौर में और आपने इस्लामी रियासत को मुख्तलिफ सूबों में तकसीम किया। हर सूबे का इंतज़ाम एक गवर्नर के सपुर्द किया जो अमन अमान की बहाली के लिए, टैक्सों की वसूली के लिए और इंसाफ की फराहमी का ज़िम्मेदार था। Then creation of public departments, अवामी महकमों का क़याम अमल में आया इस दौर में। हज़रत Umar also establish key public department such as दीवान, जो कि इसमें यानी जो फौजी महकमा था दीवानुल जिंद, यानी फौजी अमूर का ये महकमा था, और दीवानुल खराज जो था जो कि महकमा रेवेन्यू था, महकमा माल, तो जैसे ये अवामी महकमे थे उनके दौर में कायम किए गए थे। Then defence in early Islam, इब्तिदाई इस्लाम में दिफा की क्या पॉलिसी थी, किस तरह से दिफा किया जाता था। Then formation of standing army, मुस्तकिल फ़ौज का क़याम अमल में आया था दिफा के लिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो दिफाई निज़ाम था वो वॉलंटियर आर्मीज यानी रज़ाकाराना फ़ौजियों के ऊपर मुश्तमिल होता था, लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में मुस्तकिल फ़ौज का क़याम अमल में आया था और फ़ौजियों को मखसूस शहरों जैसे कूफा और बसरा में क़याम दिया गया था। तो इसके अलावा जो बहरी ताकत की तरक्की हुई थी, development of the naval power, हज़रत उस्मान के दौर में पहली इस्लामी जो बहरी फ़ौज थी उसका क़याम अमल में आया था और ताकि जो बहर रोम के साहिल हैं उनकी हिफाजत की जा सके। So this marked a significant development in Islamic defense capabilities. Battle and conquest, जंगें और फतूहात। तो इब्तिदाई इस्लामी दिफा में जो फतूहात थी वो भी शामिल थी, यानी जो अहम जंगें थी जिस तरह से जंग बदर जो कि 624 ईस्वी में हुई थी और जंग यरमूक जो कि 636 ईस्वी में हुई थी, इसने मुसलमानों को अरब के अंदर और बाहर अहम फतूहात दिलाई थी। Then हम स्टडी करते हैं इनका एजुकेशनल सिस्टम, तालीमी निज़ाम किस तरह से था। एम्फेसाइज ऑन नॉलेज, इल्म के ऊपर, इल्म हासिल करने के ऊपर जोर दिया गया था। इस्लाम ने इल्म और तालीम की बड़ी अहमियत दी उनको। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म के हसूल को हर मुसलमान के लिए लाजिम करार दिया। And this led to the early development of an informal educational system centered around mosque, और जिसके नतीजे में इब्तिदाई दौर में गैर रस्मी तालीमी निज़ाम की बुनियाद रखी गई। ठीक है, और अब नेक्स्ट हम देखते हैं।
कि mosque as centers of learning, मसाजिद जो थी वो बतौर मराकज़ तालीम थे। तो मसाजिद जो थी वो तालीम के बुनियादी इदारे बन गए थे और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को मस्जिद नबवी में तालीम दी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दीगर मसाजिद भी तालीम का मरकज़ बनी थी। Then development of writing and compilation, किताबत और तहरीर का भी अर्तका हुआ था। इस दौर में जो किताबत थी और दस्तावेज़ात थी उनकी अहमियत बढ़ गई थी और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के दौर में कुरान को एक किताबी शक्ल में जमा किया गया था ताकि इस्लामी तालीमात को महफूज किया जा सके। So early Muslim scholars began to collect and compile the hadith, means sayings of the Prophet, which became a key source of the Islamic knowledge. हर मुस्लिम इस्लामी जो मुस्लिम स्कॉलर्स थे उन्होंने हदीस को इकट्ठा किया, जमा किया और जो कि हदीस जो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी के सेइंग्स होती है और वो इस्लामिक नॉलेज का एक अहम सोर्स बन गई। Then propagation of Islam, इस्लाम की तबलीग और दावत। So the Prophet peace be upon him as a messenger, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एज अ मैसेंजर किस तरह से किरदार अदा किया? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे अहम जो जिम्मेदारी थी वो इस्लाम का पैगाम फैलाना था। And he carried out dawah, inviting others to Islam in both Makkah and Medina, calling people to submit to the will of Allah. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का और मदीना में लोगों को अल्लाह की अताअत की दावत दी। Then नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत के बाद का जो वक्त था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी विसाल के बाद जो थे वो खुलफ़ाए राशिदीन, तो उन्होंने इस्लाम की तबलीग का सिलसिला जारी रखा था और सफारती मिशन भेजे गए थे और इस्लाम अमन और फतूहात के ज़रिए फिर फैलता रहा। सो इसके बाद इसमें हम जायज़ा लेते हैं यानी फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन का। सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू, मालियाती निज़ाम किस तरह से था, आमदनी के ज़राए क्या थे। इब्तदाई जो इस्लामी रियासत थी उसके माली निज़ाम में जो ज़राए शामिल थे उसमें है ज़कात, जुज़िया और खराज। ये टैक्सेस थे मुख्तलिफ अक़साम के। ज़कात जो थी वो मुसलमानों के ऊपर यानी लाजिम सदका था जो गुरबा और ज़रूरतमंदों की मदद के लिए अदा किया जाता था। उसके बाद था दूसरा यानी जुज़िया, गैर मुस्लिम जो मुस्लिम शहरी होते थे उनके ऊपर ये आयद किया जाने वाला टैक्स था जो उन्हें फ़ौजी खिदमत से मुस्तस्ना करता था। उसके बाद था खराज, यानी ज़राई ज़मीन पर लगने वाला टैक्स था। और उसके बाद था कि बैतुल माल का क़याम अमल में आया, क्रिएशन ऑफ बैतुल माल। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बैतुल माल का क़याम किया जो रियासत की आमदनी और अखराजात का इंतज़ाम करता था और बैतुल माल से गरीबों, यतीमों और फ़ौजी तनख्वाहों की अदायगी भी की जाती थी।
So the Baitul Mal was responsible for distributing funds for public welfare, supporting orphans, widows and the poor, and paying salaries to state officials and the military. Then wealth distribution. उसके बाद जो कि बैतुल माल का क़याम अमल में आया, फिर वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन हुई, यानी early Islamic state prioritized fair distribution of wealth and ensure that revenue were used for the benefit of the community. जो इस्लामिक स्टेट थी, अर्ली इस्लामिक स्टेट, उन्होंने दौलत की मुंसफाना तकसीम को तरजीह दी थी माशरे के अंदर, और ताकि जो कम्युनिटीज़ हैं उनको उनके रेवेन्यू को यानी इंश्योर किया जा सके और उनको फ़ायदा पहुंचाया जा सके। The state provided financial assistance to the needy and funded public projects like road construction and water management. और इस रियासत ने माली इमदाद दी ज़रूरतमंद लोगों को, पब्लिक प्रोजेक्ट्स के लिए फंड दिए लाइक रोड कंस्ट्रक्शन यानी रोड की तामीर के लिए और वाटर की मैनेजमेंट के लिए। Then हम देखते हैं रियासत के अंदर जो हेरिटेज और कल्चर था, विरसा और सकाफत किस तरह की थी। Then preservation of the Quran and Sunnah, Quran और सुन्ना की किस तरह से हिफाजत की गई थी। तो इस्लामी विरसे का जो एक अहम पहलू था वो कुरान और सुन्नत की हिफाजत था, जिन्हें ज़बानी और तहरीरी ज़राए से महफूज किया गया था। Then cultural integration and exchange, सकाफती तबादला। तो इस्लामी सल्तनत के फैलाव के साथ मुसलमानों ने मुख्तलिफ सकाफती रवायात को अपनाया, जिससे जो इस्लामिक फ़न था, फ़न तामीरात और इल्म में काफ़ी डाइवर्सिटी पैदा हुई। Then architecture यानी कि तामीरात, तो जो इब्तदाई मसाजिद थी वो सादा थी रियासत के अंदर, इस्लामी रियासत के अंदर, लेकिन वक्त के साथ साथ मस्जिदों की तामीर में खूबसूरती आती गई और फ़नकारी भी इसके अंदर वक्त के साथ साथ शामिल होती गई। Then oral and literary tradition, ज़बानी और अदबी जो रवायात थी वो कौन सी थी? तो early Muslims placed a high value on oral traditions and poetry. The Quran itself with its eloquent language and poetic form so inspired a flourishing of Arabic literature and oral storytelling during the early Islamic period. इब्तदाई मुसलमान ज़बानी रवायात और शायरी को बहुत ज़्यादा अहमियत देते थे और कुरान की जो बलीग़ थी वो ज़बान ने अरबी अदब और कहानी जो थी, कहानी गोई, स्टोरी टेलिंग की रवायात को मज़ीद तक़वियत दी। So early phase of Muslim civilizations witnessed significant development across various institutions, from law and education to defense and financial administration. मुस्लिम तहजीब का जो इब्तदाई दौर था वो 622 से 660 ईस्वी था और इसमें मुख्तलिफ इदारों की तरक्की देखी गई, जिनमें कानून, तालीम, दिफा और मालियाती निज़ाम शामिल थे। These institutions, grounded in Islamic teachings and principles, not only shaped the governance and social structure of the Muslim community, but also laid the foundation for the cultural and intellectual growth of the Islamic world. और इन इदारों ने इस्लामी तालीमात और असूलों की बुनियाद के ऊपर मुस्लिम मुआशरत और हुक्मरानी को शक्ल दी और आने वाले ज़मानों में भी जो यानी इस्लामी तहजीब थी उसकी फ़िक्री और सकाफ़ती तरक्की के हवाले से राहें हमवार की।
सो आज के वीडियो में हमने डिस्कस किया इस इब्तदाई इस्लाम में कानून और अदलिया की तरक्की किस तरह से हुई, इस्लामी कानून के बुनियादी ज़राए कौन से थे। तो इस्लामी कानून के बुनियादी ज़राए थे कुरान और सुन्ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, क़ियास यानी इत्तिहाद और इज्मा यानी उलमा की मुत्तफ़िक राय। उसके बाद हमने डिस्कस किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदालती निज़ाम में किरदार किस तरह का था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में काजी यानी जज के तौर पर ख़ुद वो फैसला करते थे और अदालती निज़ाम को उन्होंने ऑर्गेनाइज किया हुआ था। उसके बाद हमने स्टडी किया काजी के मनसब का क़याम। काजी का बाकायदा मनसब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में तश्कील पाया था। Then हमने स्टडी किया फ़िक़्ह की तरक्की। फ़िक़्ह इस्लामी कानून की इल्मी तशरीह होता है और तफ़हीम है जो कुरान, सुन्नत, क़ियास और इजमा पर मबनी है और उलमा की काविशों से ये तरक्की पजीर हुई। उसके बाद हमने डिस्कस किया इंतज़ामिया और रियासती अमूर को। मीसाक़ मदीना का क्या किरदार था। ये मदीना के मुख्तलिफ़ क़बाइल के दरमियान एक मुआहिदा था जिसने इब्तदाई इस्लामी रियासत को ऑर्गेनाइज़ किया हुआ था और मुसलमानों, यहूदियों और दीगर ग्रुपों के हकूक़ और फ़राइज़ भी मुतय्यन किए थे। Then हमने स्टडी किया हज़रत उमर की इंतज़ामी इस्लाहात को कि हज़रत उमर ने सूबाई निज़ाम मुतारिफ़ करवाया, बैतुल माल का क़याम अमल में बुलाए, अदलिया का निज़ाम बेहतर किया, फ़ौजी निज़ाम बेहतर किया। उनके दौर में पहली बहरी फ़ौज लाई गई और मुहासिल के इदारों का उन्होंने इदारों को ऑर्गेनाइज़ किया। Then हमने स्टडी की अवामी महकमे हज़रत उमर के दौर में जो कि बैतुल माल था, महकमा पुलिस था, डाक खाना था, महकमा मुहासिल इनके दौर में कायम हुए थे। इसके अलावा इब्तदाई इस्लाम में दिफा जो था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के दिफाई निज़ाम किस तरह से मुतारिफ़ करवाया, इस्लामी फ़ौज रज़ाकाराना बुनियादों के ऊपर कायम की थी और ग़ज़ावात के ज़रिए दिफा किया गया था। Then हमने स्टडी किया कि हज़रत उमर और मुस्तकिल फ़ौज यानी हज़रत उमर ने मुस्तकिल फ़ौजी निज़ाम कायम किया था और फ़ौजियों के लिए तनख्वाह भी मुकर्रर की थी। पहले इस्लामी बहरी फ़ौज बनाई गई थी, हज़रत मुआविया के दौर में ये कायम हुई थी जिससे बहरी दिफा मुमकिन हुआ था। तालीमी निज़ाम के ऊपर भी जोर दिया गया था। इब्तदाई और इस्लाम में कुरान सुन्नत की तालीम को बुनियादी हैसियत दी गई थी और इल्म को इबादत का हिस्सा समझा गया था। Then हमने स्टडी किया मसाजिद के तालीम का तालीमी मराकज़ के तौर पर किरदार, यानी मसाजिद में कुरान, हदीस और फ़िक़्ह की तालीम दी जाती थी और ये इब्तदाई यूनिवर्सिटियाँ थीं। उसके बाद कुरान की जमा और तदवीन की गई। हज़रत उस्मान के दौर में कुरान को किताबी शक्ल में जमा किया गया था ताकि इसके मुख्तलिफ नुस्खों में इख्तिलाफ ना हो। Then हमने स्टडी किया इस्लाम की तबलीग को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िम्मेदारी दावत के हवाले से थी। नबी करीम की बुनियादी ज़िम्मेदारी तौहीद का पैगाम पहुँचाना था और लोगों को इस्लाम की दावत देना था। इस्लाम का फैलाव हुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद खुलफ़ाए राशिदीन के दौर में फ़ौजी फतूहात, तिजारत, मुस्लिम तर्ज़ ज़िंदगी के ज़रिए इस्लाम फैलता गया। Then हमने स्टडी किया मुसलमानों के अमाल के ज़रिए फैलाव किस तरह हुआ। इब्तदाई मुसलमान अपने आला अखलाक, अदल और इंसाफ के ज़रिए इस्लाम को दुनिया भर में इंट्रोड्यूस करवाते रहे। Then मालियाती निज़ाम किस तरह का था, तो आमदनी के ज़राए थे ज़कात, जुज़िया, खराज, अशूर और माल गनीमत। ये रियासत की आमदनी के बुनियादी ज़राए होते थे।
बैतुल माल का किरदार क्या था इस्लामी रियासत में? बैतुल माल ने रियासती ख़जाने की हैसियत से काम किया था और अवामी फलाह बहबूद के लिए माली वसाइल फराहम किए। दौलत की मुनसिफाना तकसीम होती थी। ज़कात और सदक़ात के ज़रिए दौलत की मुनसिफाना तकसीम को यकीनी बनाया गया था। विरसा और सकाफ़त इस्लामी रियासत का किस तरह का था? तो कुरान और सुन्नत की हिफाजत की गई थी। कुरान को ज़बान हिफ्ज़ भी किया जाता था और तहरीरी शक्ल में भी उनको महफूज किया जाता था। हदीस को लिखा जाता था और जमा किया जाता था। और उसके बाद हमने स्टडी किया कि फ़तह शुदा इलाकों की सकाफ़त को किस तरह अपनाया गया। मुस्लिम सल्तनत ने मकामी सकाफ़तों और ज़बानों को अपनाने में लचक दिखाई, जबकि इस्लामी असूलों को भी बरकरार रखा। Then हमने लास्ट पे डिस्कस किया मस्जिद की तामीरात के अर्तका को। इब्तिदाई दौर में मसाजिद सादा थी, लेकिन वक्त के साथ साथ उनकी तामीरात में खूबसूरती और फ़न तामीर का इजाफ़ा हुआ। जैसे कि दमिश्क की जो जामा मस्जिद है, ये इसकी एक मिसाल है। सो हमने इस वीडियो में देखा कि मुस्लिम तहज़ीब की अदारा जाती तरक्की किस तरह से हुई, जो कि इब्तिदाई दौर था 622 से 660 ईस्वी का। सो इन टॉपिक्स के रिगार्डिंग अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching our video. If you like our video then like, share and subscribe our channel.